खेल के क्षेत्र में दिया जाने वाला सर्वोच्च सम्मान rajiv gandhi khel ratn purskar का नाम बदलकर मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार रखा जाएगा। दोस्तों 6 अगस्त 2021 को भारत के वर्तमान में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने यह ट्वीट कर घोषणा की कि देश को गर्वित कर देने वाले पलों के बीच अनेक देशवासियों का यह आग्रह भी सामने आया है कि khel ratn purskar का नाम बदलकर नाम जो है मेजर ध्यानचंद जी को समर्पित किया जाए। लोगों की भावनाओं को देखते हुए इसका नाम अब मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार किया जा रहा है। तो अब से rajiv gandhi khel ratn purskar का नाम मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार के नाम से जाना जाएगा। तो मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार और इससे रिलेटेड जितने भी GK क्वेश्चन बन सकते हैं इसमें पूरे डिटेल्स के साथ कवर किया जाएगा। तो फर्स्ट क्वेश्चन है, जान लेते हैं कि rajiv gandhi khel ratn purskar का नाम किसने बदला है? तो यह पीएम मोदी ने बदला है। क्या नाम बदल कर रखा है? मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार। और कब बदला है, डेट आप जरूर याद कर ले, 6 अगस्त 2021 में इसका नाम बदला गया है। तो ये इंपॉर्टेंट हो जाता है दोस्तों करंट अफेयर के नजरिए से, तो आप नोट जरूर कर ले। नेक्स्ट है rajiv gandhi khel ratn purskar जो अभी मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार के नाम से जाना जाएगा, इसकी स्थापना किस वर्ष हुई थी? तो उन्नीस सौ इक्यानवे से बानवे के बीच में की गई थी। तो ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा इस क्वेश्चन का। दोस्तों आप इसकी बिल्कुल भी ना करें, एक एक क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट है rajiv gandhi khel ratn purskar पाने वाले प्रथम खिलाड़ी कौन थे? तो विश्वनाथन आनंद थे। ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। और ये दोस्तों भारतीय शतरंज के खिलाड़ी है और इन्हें यह पुरस्कार कब मिला था? तो उन्नीस सौ इक्यानवे से बानवे के बीच में मिला था। और यह भारतीय शतरंज ग्रैंड मास्टर भी रह चुके हैं, साथ ही साथ यह वर्ल्ड चैंपियनशिप भी रह चुके हैं। और यह दोस्तों तमिलनाडु राज्य से बिलोंग करते हैं। दोस्तों खेल कौन से खिलाड़ी को कब मिला था और वह खिलाड़ी किस खेल से संबंधित है, इसे जरूर नोट करते जाए दोस्तों। नेक्स्ट है rajiv gandhi khel ratn purskar पाने वाली प्रथम महिला कौन थी? तो कर्णम मल्लेश्वरी थी। ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा। और दोस्तों कर्णम मल्लेश्वरी को कब यह पुरस्कार दिया गया था? तो उन्नीस सौ चौरानवे से पंचानवे में दी गई थी, चौरानवे से पंचानवे के बीच में दी गई थी। और कर्णम मल्लेश्वरी जो है ये भारोत्तोलन खेल से संबंधित थी, यानी कि वेट लिफ्टिंग से। तो ये भी नोट करते जाए खेलों के कब दिया गया था और यह खिलाड़ी जो है किस खेल से संबंधित है। नेक्स्ट है सबसे कम उम्र, ये दोस्तों बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है तो आप इसे नोट जरूर कर ले। सबसे कम उम्र में rajiv gandhi khel ratn purskar प्राप्त करने वाले खिलाड़ी कौन है? तो ये अभिनव बिंद्रा है। ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा। मात्र 18 वर्ष की आयु में ही दोस्तों इन्हें खेल के क्षेत्र में दिया जाने वाला सर्वोच्च पुरस्कार rajiv gandhi khel ratn purskar, जो अभी मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार रखा गया है, 18 वर्ष की आयु में ही प्राप्त कर लिए थे। कब मिला था इन्हें? 2001 में मिला था दोस्तों। और यह अभिनव बिंद्रा ये शूटर है, तो इसे भी नोट कर ले। और rajiv gandhi khel ratn purskar जो अभी मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार हो चुका है, पाने वाले विजेता खिलाड़ी को कितने रुपयों की धनराशि दी जाती है? तो ये दोस्तों 25 लाख रुपये दी जाती है। ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है, rajiv gandhi khel ratn purskar कौन प्रदान करता है? तो यह युवा मामलों के मंत्री और खेल मंत्रालय, उपयुक्त दोनों, ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा। प्रतिवर्ष युवा मामले और खेल मंत्रालय द्वारा खेलों में उत्कृष्ट प्रदर्शन करने वाले खिलाड़ियों को दिया जाता है। और यह दोस्तों खिलाड़ियों के चार साल के दौरान में अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन करने वाले खिलाड़ी को ये दिया जाता है। और वर्तमान में युवा मामले मंत्रालय और खेल मंत्रालय के मंत्री कौन है? तो अनुराग सिंह ठाकुर है, तो इसे भी नोट कर ले। और इनसे पहले खेल मंत्रालय के मंत्री कौन थे? तो किरण रिजिजू थे, जो अभी कानून मंत्रालय के मंत्री बन चुके हैं। तो नोट जरूर कर ले दोस्तों, एक एक क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, तो आप वीडियो को स्किप बिल्कुल भी ना करें। नेक्स्ट है, rajiv gandhi khel ratn purskar कब दिया जाता है? डेट पूछा जा रहा है, तो यह 29 अगस्त को मनाया जाता है, दिया जा। नेक्स्ट है, rajiv gandhi khel ratn purskar के लिए खिलाड़ियों को चयन करने वाली कमेटी में कुल कितने सदस्य होते हैं? तो कुल 12 सदस्य होते हैं, ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है, rajiv gandhi khel ratn purskar अब तक के कितने खिलाड़ियों को दिया जा चुका है? 1991 से बानवे के बीच में जो इसकी स्थापना की गई थी और 2020 तक का डेटा पूछा जा रहा है, तो कुल 45 खिलाड़ियों को मिल चुका है। दोस्तों 2021 का भी अनाउंस नहीं किया गया है, तो यह 1991 से 2020 तक का बताया जा रहा है, कुल 45 खिलाड़ियों को मिल चुका है। किन किन खिलाड़ियों को लास्ट मिला है वो भी डिस्कस करेंगे, प्रथम का मैंने बता ही दिया है। क्वेश्चन नंबर 11 है, कोई खिलाड़ी rajiv gandhi khel ratn purskar कितनी बार प्राप्त कर सकता है? तो कुल एक बार, क्योंकि यह एक लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड है और कोई भी खिलाड़ी अपने जीवन में एक ही बार इस अवार्ड को प्राप्त कर सकता है। नेक्स्ट है दोस्तों, यह कमेंट में आपके लिए क्वेश्चन है कि क्या rajiv gandhi khel ratn purskar, जिसका नाम अब मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार रखा गया है, किसी व्यक्ति को क्या मरणोपरांत दिया जा सकता है? आप कमेंट में इसका आंसर जरूर बताएं दोस्तों। क्वेश्चन नंबर 12 है, 2020 का rajiv gandhi khel ratn purskar कितने खिलाड़ियों को दिया जा चुका है, जिसका नाम बदलकर अभी मेजर ध्यानचंद खेल रत्न रखा गया है? तो कुल 5 खिलाड़ियों को दिया जा चुका है दोस्तों 2020 का rajiv gandhi khel ratn purskar. और वो खिलाड़ी है रोहित शर्मा, यह भारतीय क्रिकेटर है। विनेश फोगाट रेसलिंग स्पोर्ट्स से संबंधित है। रानी रामपाल यह भारतीय हॉकी खिलाड़ी है। मनिक बत्रा यह टेबल टेनिस खिलाड़ी है। और मरियप्पन थंगावेलु यह पैरा ओलंपिक एथलीट है, हाई जंप करते हैं दोस्तों। तो इन 5 खिलाड़ियों को 2020 का rajiv gandhi khel ratn purskar दिया गया है। और कौन से खिलाड़ी किस खेल से संबंधित है इसको जरूर नोट कर ले दोस्तों। नेक्स्ट है, राष्ट्रीय खेल दिवस कब मनाया जाता है? तो 29 अगस्त को मनाया जाता है, क्योंकि मेजर ध्यानचंद जी के जन्मदिन 29 अगस्त को ही मनाया जाता है और उन्हीं को सम्मानित करने के लिए भी राष्ट्रीय खेल दिवस 29 अगस्त को प्रत्येक वर्ष मनाया जाता है। और राष्ट्रीय खेल जो पुरस्कार है उसको सम्मानित करने के लिए खिलाड़ियों को प्रदान भी किया जाता है।
अब बात कर लेते हैं दोस्तों मेजर ध्यानचंद से रिलेटेड सभी जीके क्वेश्चन को। मेजर ध्यानचंद जी का जन्म कब हुआ था? तो 29 अगस्त 1905 में हुआ था। ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा। मेजर ध्यानचंद जी का जन्म कहाँ हुआ था? तो प्रयागराज में हुआ था, इलाहाबाद, जो कि यूपी राज्य में स्थित है। मेजर ध्यानचंद जी का उपनाम क्या है? तो the wizard, Hindi में इसको जादूगर, हॉकी का जादूगर भी इसीलिए कहा जाता है दोस्तों। और क्यों कहा जाता है ये हम लोग जानेंगे पूरे डिटेल्स में, लेकिन इनका उपनाम हॉकी का जादूगर इन्हें कहा जाता है, the wizard के नाम से मशहूर है। मेजर ध्यानचंद जी की जी को पद्म भूषण, देश का सर्वोच्च तीसरा नागरिक सम्मान पद्म भूषण से कब सम्मानित किया गया था? तो 1956 में इनको यह नवाजा गया था इस सम्मान से। मेजर ध्यानचंद जी की मृत्यु कब हुई थी? तो उन्नीस सौ उनासी में हुई थी। 3 दिसंबर उन्नीस सौ उनासी में इनकी मृत्यु हुई थी। नेक्स्ट है, मेजर ध्यानचंद जी की आत्मकथा का नाम क्या है? गोल, जी ओ ए एल इनकी आत्मकथा का नाम है। पहला राष्ट्रीय खेल दिवस कब मनाया गया था या उसके मतलब कब से इसकी शुरुआत हुई थी इसकी मनाने की? तो 2012 में, 29 अगस्त 2012 से इसकी शुरुआत हुई और अब तक मनाया जाता है। नेक्स्ट है, मेजर ध्यानचंद जी के नेतृत्व में भारत ने कितनी बार ओलंपिक खेलों में गोल्ड मेडल प्राप्त किए हैं? तो दोस्तों उनके नेतृत्व में कुल तीन बार लगातार स्वर्ण पदक जीते हैं भारत ने। और कब कब जीते हैं? 1928 में एम्स्टर्डम, जो कि नीदरलैंड की राजधानी है, यहाँ पर आयोजित ओलंपिक में स्वर्ण पदक प्राप्त किए थे। फिर 1932 में लॉस एंजलिस में आयोजित ओलंपिक में स्वर्ण पदक। फिर से 1936 में जर्मन जर्मनी की राजधानी बर्लिन में आयोजित ओलंपिक में स्वर्ण पदक। तीन तीन बार दोस्तों लगातार इनके नेतृत्व में गोल्ड मेडल भारत ने प्राप्त किए। इसी कारण इन्हें लोग सम्मानित करने के लिए हॉकी का जादूगर नाम की उपाधि देने लगे और तब से उन्हें हॉकी का जादूगर नाम से पुकारा जाने लगा। दोस्तों ध्यानचंद जी का पूरा नाम ध्यान सिंह है, तो इसे भी जरूर नोट कर ले। नेक्स्ट है, मेजर ध्यानचंद नेशनल स्टेडियम कहाँ स्थित है? तो यह दिल्ली में स्थित है। और दोस्तों यह मेजर ध्यानचंद जी हॉकी खेल से संबंधित है, तो हॉकी से रिलेटेड कुछ जीके को भी जान लेते हैं, जैसे कि भारतीय पुरुष हॉकी टीम के वर्तमान में कोच कौन है? तो ग्राम रीड है। यह ऑस्ट्रेलिया के पूर्व खिलाड़ी है दोस्तों, इनसे पहले हरेंद्र कोच थे, इसे भी नोट कर ले। और हाल ही में दोस्तों भारतीय पुरुष हॉकी टीम ने और टोक्यो ओलंपिक 2020 में कांस्य पदक जीता है, तो इसे भी नोट कर ले। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री है, हॉकी खेल ओलंपिक खेलों में कब शामिल किया गया है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों। तो 1908 में हॉकी जो खेल है ओलंपिक खेलों में शामिल किया गया है। नेक्स्ट है, भारत ने हॉकी में अब तक कितने मेडल प्राप्त कर चुके हैं? तो कुल 12 प्राप्त कर चुके हैं, जिसमें 8 स्वर्ण पदक, एक रजत पदक और 3 कांस्य पदक। और हाल ही में दोस्तों 2021 में जिसका टोक्यो 2020 था उसे कांस्य पदक जीता था।
भारतीय पुरुष हॉकी टीम ने। तो इसे भी नोट कर ले। दोस्तों, जितने भी रिलेटेड क्वेश्चन बन सकते हैं मेजर ध्यानचंद्र और मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार से सारे एक एक क्वेश्चन कवर किए गए हैं। तो वीडियो आपको पसंद आई होगी तो ज़रूर इसे लाइक करें, हमारा प्रोत्साहन बढ़ाएं और ऐसे GK and current affair related videos के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को प्रेस कर लें।